नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। श्री कृष्ण जन्माष्टमी कब मनाई जाए? कुछ लोग कहते हैं 14 अगस्त को मनाओ, कुछ लोग कहते हैं कि 15 अगस्त को मनाओ। एक बार जरूर बोलिए कि हाथी घोड़ा पालकी जय कन्हैया लाल की। शैव मत को मानने वाले कह रहे हैं कि भाई हम तो जयरणछोड माखन चोर 14 अगस्त की रात को ही बोलेंगे, जबकि वैष्णव मत को मानने वाले लोग ये कह रहे हैं कि हम तो लल्ला को पलने में 15 की रात को ही झुलाएंगे। हमारी सनातन धर्म की संस्कृति जो सदियों से निरंतर प्रवाहमान है, इसे वैष्णव और शैव मत दोनों ही पूरा पूरा महत्व रखते हैं। दोनों की भिन्न भिन्न अलग अलग तरह की पूजा और पद्धतियां हैं। चिरकाल से चली आ रही मान्यताओं को हम सब मानते हैं। पहले मैं थोड़ी सी जानकारी इन दोनों मतों के बारे में आपको देना चाहता हूं। शैव मत नाम से ही जैसा आपको मालूम चल रहा है कि शिव को मानने वाले व्यक्ति शैव मतावलंबी कहलाए। इस मत को मानने वाले शिव को ही ईश्वर मानकर आराधना करते हैं। शिव जो कि कल्याण करने के साथ संहार करने वाले भी कहलाए हैं। शैव मत का जो स्वरूप है वो ऋग्वेद में रुद्र की कल्पना से मिलता है। मित्रों, जब जीवन में परेशानी आती है उसके बाद ही शीतलता रूपी जल हमारे जीवन में बरसता है और जब शीतलता बरसती है तो शांति और आनंद का वातावरण चारों ओर व्याप्त हो जाता है। रुद्र ऐसे ही झंझावातों के बाद के बाद सुख और शांति प्रदान करते हैं। तो इस तरह पंचभूतों के अधिपति शिव शंकर के पूजक शैव संप्रदाय वाले कहलाते हैं। वैष्णव मत को मानने वाले लोग इस नाम से ही विदित है। इस संप्रदाय के आराध्य देव विष्णु हैं और श्री विष्णु ने ही कृष्ण के रूप में अवतार लिया था। भगवत धर्म से इस मत की उत्पत्ति हुई थी और वैष्णव मत वाले सूर्य पर आधारित व्रत और उपवास रखते हैं, सात्विक मंत्र जपते हैं। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन नन्हे शिशु की तरह ही पलने में झूला झुलाते हैं और इस क्रम में अपनी पूजा पद्धति को आगे बढ़ाते हैं। इस बार 2017 में शैव मतावलंबी 14 अगस्त को श्री कृष्ण का जन्म मनाएंगे और 15 को वैष्णव मत को मानने वाले लोग मनाएंगे।
देखिए, जैसा उल्लेख उल्लेख है कि श्री कृष्ण का जन्म अष्टमी को हुआ था और 14 अगस्त की शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट पर सप्तमी खत्म हो जाएगी और अष्टमी शुरू हो जाएगी। ये एक बात है। यहां मैं एक बात और स्पष्ट कर दूं कि हमारी संस्कृति में प्रत्येक दिन त्योहार स्वरूप है। किसी भी विवाद में उलझे बिना आप जिस भी संप्रदाय को मानते हैं उसके अनुसार अपनी पूरी श्रद्धा और आनंद के साथ ये त्योहार मनाइए और कृष्ण भक्ति में सराबोर हो जाइए। मैं विवादों से बचने की विरति इसलिए कर रहा हूं, जब आपके घर में पिता शिव भक्त हैं, मां कृष्ण की छवि को हृदय में बसाए हैं, एक बच्चे की संगीत में रुचि है, वो सरस्वती उपासक है, छोटा वाला बॉक्सिंग चैंपियन है, वो तो राम भक्त हनुमान को ही पूजता है। कहीं कोई रोक और टोक नहीं है, सब कुछ एक आनंद की धारा में प्रवाहमान है। तो इस बार त्योहार पर एक बार फिर से बोलिए, नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की जय हो नंद लाल की। आप सभी को श्री Krishna Janmashtami पर ढेरों शुभकामनाएं। जय श्री कृष्ण।